जिसका आज अंधकारपूर्ण है, कल भी उसका अंधकारपूर्ण ही रहेगा। आप पेड़ को बदल नहीं सकते, वृक्ष को बदल नहीं सकते। बीज जैसा होगा, वृक्ष वैसा ही होगा। आज हमारा बीज है और जो व्यक्ति आज खुश नहीं है, आज वो जहाँ है, जिस स्थिति में है, अच्छी से अच्छी और बुरी से बुरी, चाहे उसे जो भी नाम दो, अगर वो वहाँ पर खुश नहीं है, वहाँ पर शांत नहीं है, वहाँ पर मौन नहीं है, वहाँ उसके जीवन में अगर आनंद नहीं है, तो कल भी उसका आनंदपूर्ण शांत मौन नहीं रहेगा। क्योंकि आज बीज है, कल की आशा में अगर आज को व्यर्थ गंवा रहे हो, अगर तुम इस आशा में बैठे हो कि आगे कुछ हो जाएगा, कुछ बदल जाएगा, तो पीछे मुड़ो। कब से तुम यही सोचते आ रहे हो? हर बार तुमने आज को टाल दिया है यह कह करके कि कल कुछ हो जाएगा, किंतु कल कभी आता नहीं। आशा भविष्य है और तुम्हारे पास केवल वर्तमान होता है। जो आज आशा लगाकर बैठा है कल से, वो कल भी आशा लगाकर ही बैठेगा अगले कल से। और कल कल में कब काल उसे निकल जाएगा पता भी नहीं चलेगा। आज तुम जैसा जी रहे हो, जो कर रहे हो, वो कल बनने वाले महल की नींव है, उसी का आधार है। अगर आधार कच्चा है, नींव अगर गहरी नहीं है, तो महल भी फिर उतना ही कच्चा रहेगा, चाहे तुम दीवारें कितनी ही मजबूत क्यों ना बना लो, वो सब ढह जाएंगी। तो अभी जिन स्थितियों से गुजर रहे हो, जिनको तुम अपनी स्थिति बता रहे हो, जरा गौर से देखो, क्या वो सचमुच तुम्हारी अपनी है? कब से, सदियों से, इतिहास से ऐसा होता आया है और हमको लगता है कि जो हमारे साथ हो रहा है वो सिर्फ हमारे साथ हो रहा है और ऐसा पहली बार हो रहा है। ये बड़ा से बड़ा अहंकार है कि अपने दुख को पहली बात तो असली मानना, दूसरी बात अपना मान लेना, और तीसरी बात यह मान लेना कि वो आज से पहले या आज के बाद ना कभी हुआ ना कभी होगा। कितना बड़ा झूठ है, कितना बड़ा भ्रम है। हर व्यक्ति को अपनी समस्या अपनी ही लगती है, निजी लगती है, सीक्रेट लगती है। उसको लगता है कि वो जो सोच रहा है, वो जो समझ रहा है, वो सिर्फ वही सोच समझ रहा है, पर ऐसा नहीं है। जो भी व्यक्ति अपनी कहानियां सुनाता है, अपने किस्से सुनाता है, उसको यही लगता है कि उसकी बात कुछ अलग है, उसकी समस्या कुछ अलग है, लेकिन वही समस्या न जाने कितनी बार कानों पर से गुजर चुकी है। जिसको देखो सब एक ही समस्याओं से परेशान है, किसी की समस्याएं अलग नहीं। और हम इसलिए दुख में हैं, इसलिए अशांति में हैं, इसलिए पीड़ा और अंधकार में हैं, क्योंकि हम ये नहीं जानते कि जिसे मैं अपनी समस्या कह रहा हूँ वो मेरी निजी नहीं है, वो सबकी समस्या है, और इसीलिए वास्तव में वो भ्रम मात्र है, बस वो हमारी अपनी लगती है, इसलिए दुख देती है। और फिर हम इंतज़ार करते हैं कि ये समस्या तो बस मेरी है, तो मैं ही तो हूँ, जब तक मैं हूँ तब तक ये ख़त्म भी हो जाएगी, तो हम कल पर टाल देते हैं। हम उसे जानना ही नहीं चाहते, समझना ही नहीं चाहते, उसे आज अभी इसी क्षण ख़त्म करना नहीं चाहते। हम कल पर टाल देते हैं कि चलो कल तक ठीक हो जाएगी, फिर कल जिएंगे। हम ये जानते ही नहीं कि वो सदा थी, सदा है और सदा रहेगी, और उसका होना सिर्फ भ्रम है, और वो भ्रम हमें पलता रहेगा। और कब तक पलता रहेगा? जब तक कल की आशा में जिएंगे। तो कहना बस इतना ही चाहता हूँ कि यदि आप आज खुश नहीं हैं, अभी शांत आनंदपूर्ण नहीं रह पा रहे हैं, चाहे जैसी भी जितनी भी विपरीत स्थिति हो, उसमें अगर आप मुस्कुरा नहीं सकते तो कल भी आप नहीं मुस्कुरा पाएंगे, क्योंकि कल आज से ही निकलेगा। तुम बस अपने आज को सुंदर बना लो, भविष्य की परवाह ही ना करो। भविष्य अपने आप संवर जाता है जब आपका आज संवरा हुआ हो। जिसने अपने आज को संवार लिया उसका भविष्य खुद ब खुद संवर जाता है। जिसने आज बीज को अच्छी मिट्टी में रोप दिया, अच्छा खाद दिया, पानी दिया, उसकी देखभाल की, उससे पौधा निकलेगा, वो वृक्ष बन ही जाएगा। और जिसने बीज को भी अच्छे से लगाया नहीं, खाद पानी मिट्टी कुछ नहीं दिया, वो बीज सड़ जाएगा भविष्य के इंतज़ार में।
सूख जाएगा। फिर उसमें ना फल आएंगे, ना फूल आएंगे, ना पत्तियां, ना आकाश, ना वायु, ना हरियाली, कुछ नहीं आएंगे। तो अपने आज को सुंदर बनाओ, खुद अपनी जिम्मेदारी उठाओ और अपने आज और अभी जो है उसे ठीक करो।